कहीं से आपके पास एक Hindi PDF फाइल आती है और आपसे बोलते हैं कि इस Hindi PDF फाइल को English में कन्वर्ट करके दो, वहां पर आप थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि उस Hindi PDF फाइल में पाँच पेज भी हो सकते हैं, दस पेज भी हो सकते हैं और पचास पेज भी हो सकते हैं। वहां पर आप सोचते हैं यार मैं इतने सारे पेजों को कैसे कन्वर्ट करूंगा। तो घबराते क्यों हो मेरे भाई, आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप सिर्फ एक क्लिक में, चाहे आपकी PDF फाइल में पचास पेज क्यों ना हो, आप उस Hindi PDF फाइल को सिर्फ एक क्लिक में हिंदी से English में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना है। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहता हूँ। तो चलिए हम यहाँ पर आ चुके हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप एक Hindi PDF फाइल को English में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए उससे पहले मैं आपको उस PDF फाइल को दिखा देता हूँ जिसको मैं कन्वर्ट करने वाला हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक PDF देखने को मिल रही होगी। मैंने इसका नाम ही Hindi PDF रख दिया है। उसके बाद मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पर इस PDF फाइल को ओपन करता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको मेरी PDF फाइल देखने को मिलने वाली है। इस PDF फाइल की जगह आपके पास कोई भी एक Hindi PDF फाइल हो सकती है, उसको आप बहुत ही आसानी से English में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एक Hindi PDF फाइल को English में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। मेरी PDF फाइल के आपको यहाँ पर दो पेज देखने को मिलेंगे। हो सकता है आपके पास यहाँ पर पाँच पेज हो, दस पेज हो, या हो सकता है पचास पेज आपकी PDF फाइल के हों। आपकी PDF फाइल के जितने भी पेज हों, आप बहुत ही आसानी से सिर्फ एक क्लिक में अपनी Hindi PDF फाइल को English में कन्वर्ट कर सकते हैं। सिर्फ आपको एक क्लिक करना है और आपकी Hindi PDF फाइल English में कन्वर्ट होकर के आपके सामने आ जाएगी। तो हम यहाँ पर अपनी Hindi PDF फाइल को English में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको यहाँ पर कोई भी एक गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कर लेता हूँ। अब जैसे ही मैं यहाँ पर गूगल क्रोम ओपन करता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। आपको यहाँ पर एक सर्च बार देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको क्या लिख करके सर्च करना है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पर आपको लिख करके सर्च करना है गूगल ट्रांसलेट। अब आप यहाँ पर यह भी बोल सकते हैं कि गूगल ट्रांसलेट से तो हम भी यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास PDF फाइल ना होकर के कुछ टेक्स्ट होता तो आप उसको कॉपी पेस्ट करके वहाँ पर ट्रांसलेट कर सकते थे, लेकिन इसका तरीका दूसरा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर गूगल ट्रांसलेट लिख करके सर्च कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ पर इस तरीके से गूगल ट्रांसलेट लिख लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर गूगल ट्रांसलेट लिख करके सर्च करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अब यहाँ पर आप ये भी सोच सकते हैं कि हम यहाँ पर डायरेक्टली पेस्ट करके और यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ से कन्वर्ट नहीं करना है क्योंकि हमारे पास PDF फाइल है। उसके लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आ जाना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे आते हैं उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक वेबसाइट देखने को मिलती है गूगल ट्रांसलेट। आप अपनी Hindi PDF फाइल को यहाँ से English में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आप कैसे कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। आपको यहाँ पर भी लैंग्वेज के दो सेक्शन देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर आप वो लैंग्वेज सिलेक्ट रखेंगे जिसमें आपकी PDF फाइल होती है, और यहाँ पर आप क्या रखेंगे, यहाँ पर आपको वो लैंग्वेज सिलेक्ट करनी होती है जिसमें आपको अपनी PDF फाइल को कन्वर्ट करना है।
यहाँ पर आपको वीडियो बहुत ही ध्यान से देखना है क्योंकि हम अपनी Hindi PDF फाइल को English में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, टेक्स्ट, इमेज, डॉक्यूमेंट्स, वेबसाइट्स। तो हमारी जो PDF फाइल होती है वो डॉक्यूमेंट्स में आती है। तो चलिए मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर लेता हूँ। अब जैसे ही मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट पर क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं और choose a file, browse your files. आप यहाँ पर ब्राउज your files पर क्लिक करके अपनी PDF फाइल को अपलोड करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करके अपनी PDF फाइल को अपलोड कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करते हैं, आपकी PDF फाइल हो सकता है कोई सी भी ड्राइव में हो सकती है। तो आपको उस ड्राइव में जाना है और अपनी PDF फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी तो यहाँ पर डेस्कटॉप पर ही रखी हुई है और यहाँ पर आपके डेस्कटॉप पर जितनी भी PDF फाइल होती है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगी, लेकिन हमें तो यहाँ पर Hindi PDF फाइल को सिलेक्ट करना है। अब जैसे हमने इस PDF फाइल को सिलेक्ट कर लिया है, उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है ओपन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वहाँ पर ओपन पर क्लिक करते हैं, आपकी PDF फाइल यहाँ पर अपलोड होकर के आ चुकी है और उसका आप यहाँ पर साइज भी देख सकते हैं, 413 केबी की हमारी PDF फाइल है। आपकी PDF फाइल का साइज इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आपको सेम यही तरीका अपनाना है। यहाँ पर हमारी PDF फाइल तो अपलोड हो चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ से लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है जिस लैंग्वेज में आपकी PDF फाइल है। तो यहाँ पर आप डाउन एरो पर क्लिक करके अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी सारी लैंग्वेज देखने को मिल जाएगी। जिस भी लैंग्वेज में आपकी PDF फाइल हो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। जरूरी नहीं आपकी PDF फाइल हिंदी में हो तभी आप English में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपकी इन सभी लैंग्वेज में से कोई सी भी लैंग्वेज में आपकी PDF फाइल हो सकती है और आप उसको English में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए पहले मैं यहाँ पर अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मुझे जौन सी भी लैंग्वेज में अपनी PDF फाइल को कन्वर्ट करना है मुझे यहाँ से सिलेक्ट करना होता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी यहाँ पर इंग्लिश तो पहले से सिलेक्ट होकर रखी हुई है। अगर आपको कोई दूसरी लैंग्वेज यहाँ से सिलेक्ट करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ये सभी लैंग्वेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। चलिए मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। अब यहाँ पर हमने अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है ट्रांसलेट। आप इस पर क्लिक करके अपनी Hindi PDF फाइल को English में कन्वर्ट कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में। आप यहाँ पर एक क्लिक करेंगे, आपकी PDF फाइल में दो पेज हो, पाँच पेज हो, दस पेज हो या पचास पेज भी हो, आपकी एक क्लिक में यहाँ पर ट्रांसलेट हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी यहाँ पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी यहाँ पर कन्वर्ट भी हो चुकी है। और अगर आपकी PDF फाइल में पेजेस ज़्यादा हैं तो हो सकता है कुछ टाइम भी ले सकता है, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा तो ये तुरंत हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ओपन ट्रांसलेट, आप इस पर क्लिक करके डायरेक्ट ओपन करके देख सकते हैं, और दूसरा आप यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करके अपनी PDF फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं तो यहाँ पर डाउनलोड ही कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी PDF फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं आपको इस PDF फाइल को ओपन करके दिखाता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर डबल क्लिक कर लेता हूँ।
और जैसे ही मैं उस PDF फाइल को ओपन करता हूं, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी PDF फाइल यहाँ पर कन्वर्ट होकर के आ चुकी है। तो इस तरीके से आप भी अपनी Hindi PDF फाइल को English में कन्वर्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहता हूं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो के बारे में कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। अगर आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।